आज हम बनाएँगे ढाबा स्टाइल बहुत ही टेस्टी matar masala की रेसिपी। आप ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। matar masala बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल लिया है। तेल गर्म हो जाने पर हम इसमें दो इलायची और दो से तीन लौंग डाल देंगे। अब हमने यहाँ पर मध्यम आकार के दो प्याज लिए हैं। प्याज को हम अच्छे से सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई कर दीजिए। जब प्याज आधे सॉफ्ट हो जाएँगे तब हमने यहाँ एक हरी मिर्च ली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा और आठ से दस छोटी वाली लहसुन की कली ली है। सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई है। अब हमने यहाँ दो बड़े आकार के लाल टमाटर लिए हैं। साथ ही मैंने यहाँ पर छः से सात काजू लिए हैं और आधा चम्मच नमक का डाल देंगे। काजू लेने से जो हमारी ग्रेवी है वो बहुत ही बढ़िया बनेगी। इससे अच्छा थिकनेस आएगा ग्रेवी में। पानी अलग, मटर अलग, इस तरह से नहीं बनेगी। टमाटर फटाफट से गल जाए इसके लिए हम इसे ढककर पका लेंगे। गैस का फ्लेम लो कर दीजिए और इसे ढक दीजिए। तब तक हम मटर उबाल लेते हैं। यहाँ मैंने एक बर्तन में चार से पाँच कप पानी गर्म होने रख दिया है। इसमें हम एक छोटा चम्मच चीनी, आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे। और अब हमने यहाँ दो कप मटर के दाने लिए हैं। ग्राम में ये करीब 250 ग्राम मटर के दाने हैं। अगर हम मटर को पहले उबाल लेते हैं तो सब्जी फटाफट बन जाएगी, क्योंकि ग्रेवी में केवल दो मिनट पकाना रहेगा। हमने एकदम मीठे मटर लिए हैं, इसकी सब्जी और भी ज़्यादा टेस्टी बनती है। मटर अच्छे से उबल गए हैं। अब हम इन्हें एक चलनी में निकाल लेते हैं। मटर उबल कर तैयार है और इधर हमारे टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। ये देखिए, बस अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को पूरी तरह से ठंडा होने के बाद मिक्सर के जार में चलाकर पीस लेंगे। तो ये देखिए, हमने इस पेस्ट को पीस कर तैयार कर लिया है। अब हम सेम कढ़ाई में दो टेबलस्पून तेल लेंगे। तेल गर्म हो जाने पर एक तेज पत्ता, एक चम्मच जीरा डालेंगे, दो पिंच के करीब हींग डालेंगे और एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे। फ्रेंड्स, हमने गैस का फ्लेम लो करके तेल में एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च मिलाई थी, लेकिन लाल मिर्च ऐड करते टाइम का शूट मिस हो गया है। तो आप तेल में एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिएगा। और अब हम इसमें टमाटर प्याज वाला पेस्ट डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब हम इसमें दो से तीन टेबलस्पून पानी डाल देते हैं मिक्सर के जार में। जो भी पेस्ट लगा हुआ है हमने उसमें पानी डालकर ग्रेवी में डाल दिया है। अब हम बाकी के मसाले भी डाल देते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर लिया है। लाल मिर्च पाउडर हम पहले ही इसमें डाल चुके हैं। आप चाहें तो रेगुलर तीखी वाली लाल मिर्च भी डाल सकते हो। मैंने एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाली थी तेल में। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हमें इस ग्रेवी को अच्छे से तेल सेपरेट होने तक पकाना है और ये क्वांटिटी में भी कम हो जाएगी। तो हम इसे ढककर पका लेते हैं। बीच-बीच में हमें ग्रेवी को चलाना होगा, वरना ये तले में लग जाएगी। तो मैं इसे चला लेती हूँ। तो ये देखिए, मसाला हमने अच्छे से पका लिया है, चारों तरफ से तेल छुटने लगा है और मसाले का कलर भी चेंज हो चुका है। तो इसे अच्छे से पकाया हुआ मसाला कहते हैं। आप देख सकते हैं कि जो मसाला है वो पैन छोड़ने लगा है। हम सेम मसाले, टमाटर, प्याज वही सब यूज़ करते हैं, लेकिन सब्जी के टेस्ट में फ़र्क तभी आता है यदि मसाला अच्छे से नहीं पकाया हुआ होता है। तो बस अब हम इसमें दो टेबलस्पून दूध की मलाई डालेंगे। जो हमारे घरों में दूध आता है उनके ऊपर मलाई है, वही मैंने इस्तेमाल की है। मैंने दो चम्मच मलाई को दो चम्मच दूध में अच्छे से घोलकर सब्जी में डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे हमारी सब्जी बहुत ही क्रीमी बनेगी। फ्रेंड्स, यकीन मानिए इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो मलाई डालने के बाद मैंने इसे दो मिनट और पका लिया है। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया टेक्सचर लग रहा है सब्जी का। अब हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और उबले हुए मटर भी डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। मैं बहुत पतली ग्रेवी इसकी नहीं बना रही हूँ। अभी मैंने आधा कप पानी डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आपको कितनी गाढ़ी पतली ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डाल दीजिए। मैंने लगभग एक कप पानी डाल दिया है। इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम सब्जी में स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। नमक डालते टाइम ध्यान रखिएगा, हमने टमाटर को सेकते टाइम और मटर को उबालते टाइम भी नमक डाला था। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। मटर हमारे उबले हुए हैं, ग्रेवी हमारी पकी हुई है। केवल दो मिनट और पका लीजिए लो फ्लेम करके।
दो मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं कि तेल पूरी तरह सतह पर आ गया है। हमने तेल बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया था, जो मलाई हमने डाली थी उसने अपना फैट रिलीज़ किया है। तो ये हमारी बहुत ही टेस्टी और क्रीमी matar masala बनकर तैयार हो चुकी है। हमने ना तो बहुत पतली ग्रेवी बनाई है और ना इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा किया है। बस गैस का फ्लेम बंद करके हरा धनिया डाल दिया है। आप इस रेसिपी को टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।